bhagalpur के सुल्तानगंज थाना क्षेत्र नवादा गांव में आपसी विवाद में एक व्यक्ति को गोली मार दी गई। घटना में युवक गंभीर रूप से घायल हो गया, जिसके बाद आनन फानन में युवक को इलाज के लिए अस्पताल में भर्ती कराया गया। घायल युवक की पहचान सरयुग मंडल के पुत्र रितेश कुमार के रूप में हुई है, जिसके बाद वहीं दूसरे पक्ष के शैलेंद्र तांती के पुत्र लल्लू कुमार तांती की जमकर मारपीट कर उन्हें भी गंभीर रूप से घायल कर दिया गया। वहीं घटना की सूचना मिलते ही सुल्तानगंज थाना पुलिस मौके पर पहुंची, जिसके बाद पुलिस ने ग्रामीणों की मदद से दोनों घायलों को रेफरल अस्पताल सुल्तानगंज में भर्ती कराया, जहां डॉक्टरों ने रितेश कुमार की गंभीर हालत को देखते हुए उसे बेहतर इलाज के लिए bhagalpur के मायागंज अस्पताल रेफर कर दिया। वहीं लल्लू कुमार तांती का इलाज रेफरल अस्पताल में ही चल रहा है। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। हालांकि घटना का कारण अब तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। पुलिस का कहना है कि घटना में शामिल लोगों की गिरफ्तारी के लिए छापेमारी शुरू कर दी गई है। इस घटना के बाद इलाके में तनाव का माहौल पैदा हो गया है। फिलहाल पुलिस ने लोगों से शांति बनाए रखने और कानून को हाथ में नहीं लेने की अपील की है।
गोली मार दिया गया था रितेश मंडल को।
इनको कारण क्या है?
कारण कुछ भी नहीं था, ये रोड पे जा रहा था और कोना पे जैसे गया, बस उधर से निकाल करके गोली मार दिया।
कौन था गोली मारने वाला?
गोली मारने वाला का नाम क्या था?
लालू।
लालू, लालू तोती।
अकेले था वो?
हाँ, अकेले था।
नहीं बोले एक आदमी
एक, नहीं, कोई विवाद पहले से नहीं था। एक आदमी उसके साथ और था, लेकिन वो भाग गया और ये निकाल करके सीधा गोली मार दिया। एक गोली मारा है, एक गोली ऊपर छोड़ा था और दूसरा गोली मार दिया।
कहाँ गोली कहाँ लगा है?
गोली सीने के नीचे लगा है।
क्या नाम है उनका?
रितेश मंडल।
पिताजी का नाम क्या है?
पिताजी सरजुग सरजुग मंडल।
कहाँ घर कहाँ?
नवादा।
कहाँ जा रहे थे वो?
जा रहे थे रोड पे, दुर्गा स्थान जा रहे थे।
क्या करते हैं?
आपका क्या नाम है?
वो मतलब करते हैं, बिजनेस करते हैं छोटा मोटा, किराना दुकान है।
किराना दुकान है। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम राजन चौरसिया।
इकतीस मई को देश भर में तंबाकू निषेध दिवस के अवसर पर विभिन्न जागरूकता कार्यक्रमों का आयोजन किया गया, जिसका मुख्य उद्देश्य लोगों को तंबाकू के सेवन से होने वाले खतरों के बारे में जागरूक करना और उन्हें तंबाकू से दूर रहने के लिए प्रेरित करना था। वहीं शुक्रवार को तिलकामांझी bhagalpur यूनिवर्सिटी में भी तंबाकू निषेध दिवस पर एक विशेष कार्यक्रम का आयोजन किया गया। कार्यक्रम में तंबाकू के सेवन से होने वाले दुष्प्रभावों पर एक गोष्ठी का आयोजन किया गया। गोष्ठी में वक्ताओं ने तंबाकू से होने वाले विभिन्न प्रकार के कैंसर, हृदय रोग और सांस लेने में तकलीफ जैसी बीमारियों के बारे में विस्तार से बताया गया। इसके बाद सभी कर्मियों और छात्रों को तंबाकू का सेवन नहीं करने की शपथ भी दिलाई गई। वहीं टी एम बी यू bhagalpur के कुलपति डॉक्टर जवाहरलाल ने निर्देश दिया कि विश्वविद्यालय के सौ मीटर के दायरे में ना ही कोई तंबाकू का सेवन करेंगे और ना ही तंबाकू की बिक्री होगी। उन्होंने कहा कि एक सप्ताह तक एन एस एस के वॉलेंटियर तंबाकू बिक्री करने वाले दुकानदार को समझाएंगे। अगर एक सप्ताह के बाद भी तंबाकू का सेवन व बिक्री विश्वविद्यालय के सौ मीटर के दायरे में होती है, कुलपति ने कहा, तो जिला प्रशासन से लिखित शिकायत कर उन्हें सजा व जुर्माना लगाने का कार्य किया जाएगा।
दिया बच्चों को कि नशा करना है तो अच्छे चीज़ों का नशा करो, अच्छा चीज़ बड़ा बना देगा और बुरा नशा जो है तुम्हें बर्बाद कर देगा, तुम्हारे परिवार को बर्बाद कर देगा, देश को बर्बाद करता है। इसलिए आज जो टोबैको जो का जो प्रतिबंध है, वो जो डे मनाया जा रहा है, उसमें मैंने अपने विश्वविद्यालय के लिए ये घोषणा की है कि हंड्रेड मीटर के अंदर ना तो कोई धूम्रपान या किसी भी प्रकार का तंबाकू जो है का निषेध रहेगा, वर्जित रहेगा। और जो इसका उपयोग करेंगे या जो वो बिक्री करेंगे, इन दोनों की सज़ा मैंने एक्ट के अनुसार बता दी है कि दो साल की सज़ा होगी या एक हज़ार जुर्माना, दोबारा पकड़े जाने के बाद में मतलब पाँच साल की सज़ा या दस हज़ार रुपये के जुर्माने का प्रावधान है। यही कारण है कि आप देखते हुए कि जितने भी पब्लिक प्लेसेज है उस सभी पर लिखा रहता है धूम्रपान निषेध है, तंबाकू पर प्रतिबंध है। यही कारण होता है, क्योंकि यह जो किसी व्यक्ति को ही सिर्फ लाभ मतलब हानि नहीं पहुंचाता, बल्कि आसपास के लोगों को भी बुरी तरह से समाज को प्रभावित करता है। तो जिस कार्य को करने से व्यक्तिगत हानि होती हो, समाज की हानि होती है, वैसे राष्ट्र की हानि होती है, उस कार्य को यथाशीघ्र प्रतिबंधित कर देना चाहिए, रोकना चाहिए। इसके लिए हमारे जो एन एस एस के खासकर जो वॉलेंटियर्स हैं, उनको मैंने कहा है कि जो हमारे विश्वविद्यालय के बाहर और जो जितने भी जो दुकानें लगी हुई हैं है ना, हंड्रेड मीटर्स के अंतर्गत, वो सभी लोग आप लोग जाएं और गांधीगिरी अपनाएं। मतलब चाचा भैया कह के पहले प्रार्थना करें कि गुटखा बेचना बंद करो, सिगरेट बेचना बंद करो, खैनी बेचना बंद कीजिए। और वो ये कहेगा कि हम ही तो आपकी बेटी के समान हैं, हम तो आपके बेटा के समान हैं, नहीं जानते आपके दुकान में कौन आता है, है ना, लेकिन वो जो आता है वो बर्बाद हो रहा है, स्वयं और उसका परिवार। वैसी परिस्थिति में पहले गांधी गिर गए, एक सप्ताह यही काम करेंगे एन एस एस के वॉलेंटियर्स, ठीक है, डेली जा कर के लोगों को बनाए। और आठवें दिन अगर नहीं, अगर लोगों ने दुकानें बंद की, गुटखा, पान और खा खैनी, इन सारे सिगरेट, तो वैसी परिस्थिति में जिला प्रशासन और पुलिस प्रशासन को मैं लिखित दूंगा कि इन दुकानों को यहाँ से हटा दिया जाए।
bhagalpur के बाबा बूढ़ानाथ मंदिर के समीप स्थित पार्क में डिज्नीलैंड मेला का शुभारंभ हुआ। मेला का उद्घाटन वार्ड संख्या अट्ठाईस की पार्षद कुमकुम देवी, पार्षद सांडिल्य नंदिकेश, संजय सिन्हा, डब्लू जायसवाल, पूनम जायसवाल, प्रीतम कुमार, पारस कुमार, नाव्या जायसवाल, काव्या जायसवाल सहित कई गणमान्य लोगों ने फीता काटकर और दीप प्रज्वलित कर किया। मेला संचालक डब्लू जायसवाल ने बताया कि मेला में तारामाची, ब्रेक डांस, ड्रैगन ट्रेन सहित कई प्रकार के झूले लगाए गए हैं। साथ ही सजावटी सामान और खाने पीने के स्टॉल भी लगाए गए हैं। उन्होंने बताया कि स्कूल में गर्मियों की छुट्टी शुरू हो गई है, जिससे मेला में लोगों की भीड़ बढ़नी भी शुरू हो गई है। मौके पर काफ़ी संख्या में लोग मौजूद थे। bhagalpur में इन दिनों प्रेम प्रसंग के कई अनूठे मामले सामने आ रहे हैं। गुरुवार को एक प्रेमिका ने अपने प्रेमी पर शादी का झांसा देकर उसके साथ यौन शोषण करने का आरोप लगाया है। उक्त लड़की का कहना है कि प्रेमी ने उसे धोखा देकर यौन शोषण किया और जब उनसे शादी की बात कही तो प्रेमी उसे टाल मटोल करने लगा। पूरा मामला जिले के बुद्धूचक थाना क्षेत्र का है, जहां पीड़िता ने अपने प्रेमी अमन राज पर शादी का झांसा देकर उसके साथ यौन शोषण करने का आरोप लगाया है। पीड़िता ने लिखित आवेदन देकर महिला थाने में मामले की शिकायत दर्ज कराई है। पीड़िता ने बताया कि उसका प्रेम प्रसंग विगत पाँच वर्षों से सुरेश मंडल के छब्बीस वर्षीय पुत्र अमन राज के साथ चल रहा था। बताया जा रहा है कि लड़की रानी दियरा निवासी तीलो मंडल की बाईस वर्षीय पुत्री है, जिसका प्रेम प्रसंग पास के ही सुरेश मंडल के छब्बीस वर्षीय पुत्र अमन राज के साथ विगत पाँच वर्षों से चल रहा था। पीड़िता ने बताया कि वह ग्रेजुएशन सेमेस्टर टू की पढ़ाई कर रही है और इसी दौरान अमन राज से पाँच वर्ष पूर्व उनका प्रेम प्रसंग शुरू हुआ, जिसके बाद दोनों फोन पर बात करते थे और कई दफा वह उनसे मिल भी चुकी थी। इस दौरान दोनों के बीच शारीरिक संबंध भी बना। हालांकि पीड़िता का कहना है कि वह शादी से पूर्व यह सब करने को तैयार नहीं थी, लेकिन अमन ने उसे शादी करने का वादा किया था। वहीं लड़की ने बताया कि शादी की बात पर पहले तो वह हामी भर रहा था, लेकिन हाल ही में दस मई को लड़के के आयकर विभाग में कर्मचारी के पद पर उसकी नौकरी होने के बाद लड़के का मिजाज बदलने लगा और उसने लड़की को पहचानने से ही इनकार कर दिया। पीड़िता का आरोप है कि वह उससे शादी करना चाहती है, लेकिन लड़के के परिवार वालों ने इक्कीस लाख नगद और एक गाड़ी की मांग की, जिसे पूरा करना उसके पिता के लिए काफी कठिन है। वहीं लड़की की मां सरोज देवी ने कहा कि वह विगत दो वर्षों से यह जान रही थी कि उसकी पुत्री किसी अमन नाम के लड़के के साथ प्रेम प्रसंग में है और वह उससे कई बार मिलने के लिए भी आया था। उसकी मां ने कहा कि उसे शादी से कोई ऐतराज नहीं है, लेकिन लड़के वाले शादी के लिए काफी पैसे की डिमांड कर रहे हैं। वहीं महिला थाना प्रभारी किरण सोनी ने पीड़िता के लिखित आवेदन को स्वीकार करते हुए उसे मेडिकल जांच के लिए सदर अस्पताल भेज दिया। थानाध्यक्ष किरण सोनी ने कहा कि मामले की जांच की जा रही है और दोषी पाए जाने पर लड़के के खिलाफ कार्रवाई की जाएगी।
क्या हुआ है घटना, क्या हुआ है?
मेरे साथ रेप हुआ है।
रेप हुआ है। किसने किया रेप?
अमन राज ने, मेरा बॉयफ्रेंड,
कौन है ये अमन राज? बॉयफ्रेंड है। कब से था तुम उसके साथ में, कब से थी?
पाँच छः साल से।
पाँच छः साल से बातचीत।
हाँ,
तो शादी की बात कही तो क्या कहा?
वो बोला कि हम नहीं करेंगे, पैसा ले लो तुम, शादी और कहीं कर लो।
क्यों
अब जो पैसा देगा तो बोलता है कि
क्यों क्यों पाँच साल से अफेयर था तुम्हारे साथ, हम बिस्तर थी, अब क्यों ऐसा बोला?
हाँ
बोला कि नहीं नहीं करेंगे।
नहीं करेंगे हमको साथ में शादी।
नौकरी कहाँ लगी है उसकी, किस विभाग में?
कलकत्ता, वही इनकम टैक्स विभाग,
इनकम टैक्स विभाग में नौकरी लगी है। कहाँ का रहने वाला है अमन राज?
रानी दिरा का।
रानी दियरा का।
थाना
थाना बताओ।
बुद्ध चक।
बुद्धू चक थाना।
हाँ, मेरे घर में वहीं रानी दिरा।
और तुम्हारा घर कहाँ हुआ? रानी दियरा बुद्धुए चक थाना।
हाँ,
सटले दोनों को घर।
अच्छा, तो
क्या चाहती हो,
शादी करना चाहते।
परिवार वाले से मिलने उलने गई?
बोला क्यों नहीं, लड़का जानेगा क्या करेगा।
अच्छा, परिवार वाले भी मतलब तैयार नहीं है, टाल मटोल कर रहे हैं तुम्हारे से।
नहीं, हाँ, टाल मटोल कर रहा है।
तुम
इसलिए केस करने के लिए आई।
हाँ।
हाँ मालूम हमको दो साल से है, दो साल प्रेम किया था।
मालूम दो साल से, पाँच साल से ये प्रेम प्रसंग में। हाँ।
फिर भागलपुर आता जाता है पढ़ने के लिखने आता है। हम खेती गृहस्थी बेटे करते थे तो क्या जानेंगे।
हम्म। हाँ।
तो हमको दो साल से मालूम है। कहते हैं कि हमको बेटी के पीछे छोड़ दो, कहीं तो नहीं, जहाँ तुम करेगी तुम वहाँ फोटो छिड़े, तुमके बेटी के साथ में फोटो हम छिड़िया देंगे। हम फोटो कहाँ लगाएगा, फिर भी कहीं कराएगा शादी, फिर हमको घर आना पड़ेगा लड़की को।
हाँ। ये लड़
हम डर से मारे कहीं जहाँ भी कुटुम्ब लगता जाता है वहाँ जाकर कहता है कि लड़की के शादी हम करेंगे, तुम मत लगाइए।
तो आज क्यों लड़का पीछे हट गया है?
वहाँ लड़का उसको नौकरी लग गया।
कौन विभाग में?
वही कौन हम नहीं जानते हैं, बोल लड़की जो बोला था कौन बोला शादी करने के चाहती हैं।
आप लोग क्या चाहती हैं?
भागलपुर पीरपैती थाना क्षेत्र से एक लड़की के साथ दुष्कर्म का मामला सामने आया है, जहां पीड़िता ने महर्षि मेही आश्रम के बाबा पर जबरदस्ती यौन शोषण करने का आरोप लगाया है। पीड़िता की माने तो वह बाईस मई को महर्षि बाबा की जयंती पर गई थी, साथ में उसकी छोटी बहन की बेटी भी थी। पीड़िता ने दबी जुबान में बताया कि कार्यक्रम खत्म होने पर वह बाथरूम चली गई। इसी बीच बाबा नवीन की गंदी निगाहें उस पर थी, जिसके बाद बाबा ने लड़की को अपने कमरे में बुलाकर पहले सिंदूर से उसकी मांग भरी और फिर हवस मिटाने के लिए उसके साथ रेप किया। वहीं विरोध करने पर गर्म आयरन से हाथ भी जला दिया और धमकी भी दी कि किसी को बताया तो जान से मार देंगे। वहीं पीड़ित लड़की न्याय के लिए पुलिस अधिकारी के दफ्तर के चक्कर लगा रही है। उसका कहना है कि अब कौन मुझसे शादी करेगा। वहीं महिला थाना में उनतीस मई को मामला दर्ज कर शुक्रवार को पीड़िता का मेडिकल कराया गया। गौरतलब हो कि इससे पूर्व भी bhagalpur के आश्रम में रेप का मामला सामने आ चुका है। वहीं पीड़िता के मुताबिक दुष्कर्म के पश्चात रात भर वह किसी तरह आश्रम में गुजारी, जिसके बाद सुबह घर पहुंचने के बाद लड़की ने अपनी सारी आपबीती अपने परिजनों को बताई। वहीं लड़की की बात सुन लड़की की मां शिकायत लेकर सीधा महिला थाने पहुंची और आरोपी बाबा के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई।
हाँ, क्या घटना हुआ है?
रेप हुआ है सर मेरे साथ।
कौन किया रेप?
नवीन बाबा
कौन है ये नवीन?
तिरुपति का रहने वाला है, तिरुपति आश्रम में रहता है।
हम्म हम्म
कौन से आश्रम में?
मेरे में ही भागवत धाम।
कैसे हुआ ये मामला, कैसे हुआ रेप का?
सर हम गए थे जयंती में, गुरु महाराज की जयंती बाईस तारीख को थी, उसी दिन हम गए थे और ये घटना रात में हुआ।
हम्म क्या हुआ था?
हमको वहाँ पहले बुलाया गया था सत्संग में, हम अपने से सर नहीं
हम्म
मोबाइल।
गए थे, हमको वहाँ बुलाया गया।
हम्म हम्म
और जब सत्संग ख़त्म हो गया शाम में पाँच बजे, तब वो मेरे साथ रेप किया।
हम्म हम्म
रेप जब हुआ तो बाबा अकेले था या उसके साथ और भी कोई था?
वो अकेले, वो वो आश्रम का जो मालिक था ना भागवतानंद, वो सो गए थे सर।
हम्म भगवतानंद।
हाँ, और उनका सेवक जगा हुआ था। हम भोजन करके जा रहे थे रूम में, और वो दौड़ के आया और रूम लगा दिया और मुंह भी चाप दिया मेरा।
हम्म हम्म ठीक।
और पहले वो सिंदूर दिया मेरे मांग में, फिर वो शारीरिक संबंध बनाया।
हम्म और कौन था तुम्हारे साथ में?
मेरे साथ में मेरी बहन बेटी थी, वो बाथरूम चली गई थी उस वक्त, उसी वक्त ये घटना हुआ है सर।
अच्छा, फिर क्या हुआ?
फिर हम सुबह चले आए घर। हमको डराया धमकाया खूब, आयरन से हाथ जला दिया मेरा।
हम्म बाबा डराया धमकाया?
हाँ
आयरन से बाबा ने जलाया?
क्या कहा बाबा?
हाँ,
बाबा क्या बोला था? शादी की ऐसी कोई बात बोली थी?
नहीं वो जैसे गांव में ना आता है सत्संग में
हम्म
हम्म।
प्रोग्राम जैसे होता है,
क्या कह करके धमकी दिया बाबा, क्या बोला?
वो बोला क्या किसी को अगर बताएगी
हम्म।
हम्म।
तो तुमको मरवा देंगे।